दिल्ली से सटे हुए राज्यों के जो पहले की तरह अब फिर से एक बार सील कर दिया है लेकिन जब अनलॉक वन की शुरुवात आज हुई तो इन बॉड्रों पर कई किलो मीटर लंबे जाम लगे वे थे लोगों में ये कन्फ्यूजन था कि क्या जो सरकार कह रही है कहने सरकार कि अब राज्यों की सीमाओं को खोल द्या गया है तो क्या वो आजा सकते हैं हलाकि जब जो दिल्ली से लगे हुए दूसरे राजी थे हरियाना या उत्तरपरदिश इन दोनों राज्यों की तरप से यह फैसला वहां के सीम ने उन जिलों के डीम के ऊपर छोड़ा उन दियम को यह तैय करना है कि क्या वो बॉटर खोलेंगे या नहीं। दिल्ली सरकार ने भी यह फैसला दूसरे राजी सरकारों के उपर छोड़ दिया कि वो चाहें तो इन बॉटरों को खोल सकते हैं नहीं तो वो बंद रख सकते हैं। नोईडा के DM की तरफ से यह तर्क दिया गया कि दरसल नोईडा में जो भी मामले हैं ये दिल्ली से आईवे लोगों के उसमें से साथ प्रतिशत मामले मतलब ये लोग वो लोग थे जो हर दिन दिल्ली में किसी ना किसी काम से जाते आते थे या वो वहाँ पर नौकरी कर रहे जिसके बार आज सुभा के confusion को अब दूर कर दिया गया है और अगले आदेश तक के लिए दिल्ली नोईडा बॉर्डर को फिर से एक बार seal कर दिया गया है अब वही लोग आ जा सकेंगे जिनके पास E-PASS है जिनके पास पहले से PASS था वो लोग आ जा सकेंगे साथी मीडिया को सिर्फ अपना आईकार्ट दिखाने के बाद आने जाने की पर्मीशन है साथी वकील को और जरूरी सामान जो लोग लेकर आ जा रहें उन्हें भी यह छूट दी गई है जो दुकांदार है उन्हें यह छूट दी गई है लेकिन बांकी तमाम लोगों को फिर से उन पर एक ब लगा दी गई है अब वो इस इन बॉडरों को क्रॉस नहीं कर पाएंगे साथ ही यह भी कहा गया है कि जो लोग नौकरी के लिए आते जाते हैं वो सुबह 9 बजे तक इन बॉडर को जरूर पार कर जाएं और शाम के 6 बजे के बाद ही उनकी इंट्री होगी दिन में 9 बजे के बाद से 6 बजे तक उनको इस बॉडर से आना जाना उनका भी बैन रहेगा साथ ही नोईडा प्रसासन ने दिल्ली सरकार से यह भी बिंती की है कि वह उन लोगों के बारे में जरूर बताएं जो लोग सरकारी ऑफिस में काम करने के लिए इन जीलों से जाते हैं और उनकी गुर्गाओं बॉर्डर पर भी यह समस्या देखने को मिली वहां पर भी सुबह से लंबा जान था वहां के भी प्रसासन ने यह फैसला लिया है कि अगले आदेश तक दिल्ली गुर्गाओं बॉर्डर भी पूरी तरीके से सील रहेगा जिनके पास सिर्फ पास है वही आज सकेंगे आम लोगों के लिए इस रास्ते को एक बार फिर से बंद कर दिया गया है पहले की तरह यह रास्ता अभी भी बंद रहेगा अगर आपके मन में भी कोई कंफ्यूजन है तो इस कंफ्यूजन को दूर कर लीजी अगर आप दिल्ली से नोईडा आना चाहते हैं या नोईडा से दिल्ली जाना चाहते हैं और आपके पास पास नहीं है तो आप यात्रा नहीं कर सकते हैं वही अगर आप गुर्गाओं की तरफ यात्रा करना चाहते हैं तो भी नहीं कर सकते हैं आप फरीदाबाद की तरफ यात्रा करना चाहते हैं तो भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि दिल्ली में कोरोना संक्रमन के मामले लगातार बढ़ रहे हैं उसे देखते हुए परोसी जिलों के डीम ने यह फैसला लिया है कि फ झाल झाल झाल